गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दाल। दाल तो सभी बनाते हैं। चलिए आज मैं कैसे बनाती हूँ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। चलिए बनाते हैं और उसके लिए क्या क्या चाहिए पहले देख लेते हैं। इधर हमने लिए दो प्रकार का दाल, एक चना का दाल और एक उड़द की दाल, जिसको हमने धो के, भिगो के, धो के साफ करके रख लिए हैं। दो टमाटर, धनिया का पत्ता, दो तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, पाँच फुड़न, रेड चिल्ली पाउडर, हींग और दालचीनी का दो टुकड़ा। इधर लिए स्वाद अनुसार हल्दी, नमक और घी। हम घी में इसको बनाने वाले हैं, बिना ओनियन और बिना गार्लिक में इसको हम बनाने वाले हैं। मैं जो यहाँ जो आपको पांच फोड़न बोली, उसमें हम पांच प्रकार का सीड रहता है, जो अपना मेथी दाना और जीरा, राई, बड़ी सौंफ और कलौंजी, ये पांच चीज़ मिलके पांच फोड़न होता है। चलिए यही सब चीज़ को लेके आज मैं बनाने वाली हूँ दाल। चलिए बनाते हैं। कढ़ाई में पानी डाल देते हैं और दाल को बॉयल होने के लिए इसमें छोड़ देते हैं। अभी हमने उसमें ना नमक ना हल्दी कुछ नहीं मिला रहे हैं, सिर्फ दाल को ऐसे ही बॉईल कर रहे हैं। हम उसमें आधा चम्मच तेल मिलाएंगे। बहुत ज़्यादा उसमें फोम आ ना जाए दाल में, इसलिए हम आधा चम्मच तेल डाल के उसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। अभी हम चेक कर लेते हैं, हमारा दाल पक चुकी है। अब हम उसको निकाल लेते हैं। अब हम प्लेट में सारे दाल निकाल लेंगे, निकाल लिए हैं। अभी उसको हम थोड़ा ठंडा होने के बाद मिक्सी में पीस लेते हैं। लगभग दाल हमारा थोड़ा सा ठंडा हो चुका था, हम उसको मिक्सी में अभी पीस लेते हैं। ये देखिए दाल हमारा पिस चुका है। दाल का जो पानी था उसमें हम इसको मिला लेते हैं अच्छी तरह। अच्छी तरह हम मिला लिए हैं। अभी हम उसको तड़का लगाएंगे। दाल को ट्रांसफ़र कर लिए हैं, कढ़ाई साफ़ कर लिए, उसमें दो चम्मच घी डाल देते हैं। घी जब गर्म हो जाए उसमें हमने तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, दालचीनी और पाँच फोड़न डाल देते हैं। अभी हम गैस को थोड़ा स्लो कर लेंगे। मिर्ची पाउडर, हींग डाल देते हैं। अभी अभी हम टमाटो मिला लेते हैं। ये देखिए हमारा टमाटो पक चुका है। हम जो दो सूखी लाल मिर्च डाले थे उसको उठा के दाल में हम छोड़ दिए हैं। ये देखिए मसाला पक गया है। इस स्टेज पर हमने हल्दी और नमक स्वाद अनुसार मिला लेते हैं, क्योंकि पहले हम दाल में कुछ मिलाए नहीं थे नमक और हल्दी। अभी हमारा छोंक तैयार हो गया है, हम दाल को उसमें मिला लेते हैं। इसमें हमने कोई प्याज लहसुन कुछ नहीं डाले, कुछ ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले। ऐसे ऐसे पूरा सादा और बहुत अच्छा टेस्ट होता है। ऊपर से हम धनिया का पत्ता डाल के उसको चला लेते हैं। दाल में जब एक बॉयल आ जाएगा फिर हम उसको गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए हमारा दाल में बॉयल आ चुका है, मतलब हमारा दाल बन के रेडी हो गई है।